नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर में। तो आज हम करने वाले हैं रीजनिंग की क्लास नंबर पंद्रह, जिसमें मैं आज आपको नंबर सीरीज़ के बारे में बताऊंगा। और जिन्होंने मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां से उन वीडियो को ज़रूर चेक करें। और ये क्लासेस किन के लिए है? ये तमाम उन सभी एग्जाम्स के लिए है जहाँ पर रीजनिंग आती है, और जहाँ रीजनिंग आएगी वहाँ पर नंबर सीरीज़ का एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा ही जाता है। तो ये तमाम उन सभी एग्जाम्स के लिए है, तो सभी विद्यार्थी इस वीडियो को देख सकते हैं। और जो नए हैं, जो नए व्यूअर्स हैं, वे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर आज मैं बताने वाला हूँ नंबर सीरीज़। सबसे पहले मैं आज आपको इसके टाइप बताऊंगा। बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे और एडवांस लेवल के क्वेश्चन भी मैं आपको इसमें करवाऊंगा। जो सबसे पहला टाइप होता है नंबर सीरीज़ का, पहला होता है अर्थमेटिक। इसमें क्या होता है, इसमें जो श्रृंखला दी जाती है, जो सीरीज़ दी जाती है, उसमें जमा या तो माइनस हुआ होता है। जो अगली आती है, जो प्रकार अगला है वो ज्योमेट्रिक है। अब ज्योमेट्रिक कैसे, देखिए कोई श्रृंखला क्या होती है कि जैसे मान लीजिए कोई श्रृंखला है पाँच है, वो दस, आगे तीस, इस तरह से पचास। देखिए पाँच से शुरू हुई थी, आगे पचास पहुंच चुकी, मतलब संख्या में काफ़ी बदलाव आ चुका है। तो इसका मतलब यहाँ पर गुणा हुआ होगा। तो यहाँ पर वे संख्याएं शामिल की जाती है जिसमें गुणा हुआ होता है। अब एक आती है आपके पास डिवाइड वाली, उसमें क्या होता है कि एक जो श्रृंखला दी गई होती है, एक निश्चित संख्या से उसे विभाजित किया जाता है। एक आती है स्क्वायर रूट वाली, इसमें श्रृंखला जो है उसमें क्या होता है कि किसी संख्या का जो संख्या दी गई है वहाँ पर वो स्क्वायर रूट होता है किसी का। और एक क्यूब की होती है, क्यूब होती है। और एक प्रकार जो है आपका नंबर सीरीज़ का वो है अर्थमेटिक प्लस ज्योमेट्रिक। इसमें क्या होता है कि एक संख्या को पहले गुणा किया जाता है या पहले जमा किया जाता है, फिर उसे गुणा किया जाता है। इस तरह से वहाँ पर दो कंडीशन अप्लाई होती है एक ही श्रृंखला में। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं अर्थमेटिक से। देखिए ये अर्थमेटिक है, इसमें क्या होता है कि इसमें या तो किसी चीज़ का जमा हो रहा है या किसी चीज़ का इसमें माइनस हो रहा है। तो आप देखोगे यहाँ पर, जब हम यहाँ देखेंगे, अब देखिए जब आप नंबर सीरीज़ करते हो, जैसे यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि यहाँ क्या आएगा, जब इस तरह की श्रृंखला दी जाती है कि यहाँ से यहाँ तक हमारे पास दी गई है और यहाँ हमसे पूछा गया है क्या ज्ञात करना है, आपने बस यहाँ तक का, यहाँ तक कि आपने श्रृंखला को अरेंज करना है। कैसे, देखिए सबसे पहले आप क्या करोगे कि आपने पाँच से दस को बनाना है, पाँच को हमने दस बनाना है, तो कैसे बनेगा? पहला तरीका, हम पाँच को गुणा करेंगे दो से तो हमारे पास दस आता है, या फिर हम पाँच को पाँच से जमा करेंगे तो हमारे पास दस आएगा। तो यहाँ देखो, अगर हम यहाँ से पाँच से दस आ गए तो दोनों कंडीशन से दस आ रहा है। अब हमने दस से सत्रह बनाना है, अब सत्रह को हम या तो दो से गुणा करेंगे तो बीस आएगा, या तो हम यहाँ पर दस को तीन से गुणा करेंगे तो तीस आएगा। मतलब जो हम गुणा करेंगे उससे हमारे पास ये नहीं आ रहा, मतलब यहाँ पर जमा हुआ होगा। जमा करेंगे तो सबसे पहले जमा के लिए हम देखेंगे यहाँ पर हमारे पास मैं इसे पहले रब कर देता हूँ। तो अब आप यहाँ देखोगे गुणा से तो ये आने वाला नहीं, तो हम यहाँ पर जमा कर रहे हैं। तो जब हमने जमा किया तो हमने देखा यहाँ से यहाँ प्लस फाइव हुआ है, यहाँ से यहाँ को प्लस फाइव हुआ है, और दस से सत्रह जाने के लिए कितना प्लस हुआ है, यहाँ पर सात प्लस हुआ है। और सत्रह से छब्बीस के लिए आप देखोगे यहाँ पर कितना प्लस हुआ है, यहाँ पर नौ प्लस हुआ है। तो यहाँ पर हमारे पास श्रृंखला हमारी मिल चुकी है। कैसे, देखिए यहाँ पर पहले पाँच ऐड हुआ, फिर सात हुआ, फिर नौ हुआ। इसका मतलब यहाँ पर जितने भी हमारे, जैसे यहाँ पर ये जो नंबर चले हैं, जैसे पाँच सात नौ, ये क्या है, ये सब ऑड नंबर है। ऑड का मतलब वे नंबर जो दो से विभाजित नहीं होते। तो यहाँ पर इसी तरह से चला है, तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा कितना आएगा, यहाँ हमारा ग्यारह आएगा, यहाँ हमारा तेरह आएगा और यहाँ पंद्रह। और यहाँ पर हमने सत्रह ऐड करना है। सिक्सटी फाइव में अगर हम सत्रह ऐड करेंगे तो कितना आएगा, देखें तो यहाँ पर आएगा हमारा, तो हमारा यहाँ पर आ चुका है आंसर कितना, बहत्तर आ चुका है। बहत्तर नहीं, यहाँ पर एटी टू आएगा, क्योंकि सात ये बन रहा है एक असल यहाँ से, तो एटी टू हमारे पास यहाँ पर आंसर आ रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पर कितना होगा, यहाँ पर आएगा एटी टू। ये था फर्स्ट टाइप हमारा अर्थमेटिक का। अब हो सकता है कि कोई ऐसी श्रृंखला दी जाए जिसमें माइनस हो रहा है। अब माइनस कैसे होगा, देखें, जैसे मान लीजिए कोई श्रृंखला दी गई है आपके पास, वो श्रृंखला है आपकी अठतीस, फिर यहाँ पर मान लीजिए आ चुका है छत्तीस, फिर यहाँ बत्तीस, छब्बीस, और यहाँ पर हमें फाइंड करने को कहा है। यहाँ पर अब देखिए माइनस हो रहा है। अब यहाँ से यहाँ आप देखोगे यहाँ पर माइनस कितना हो रहा है, यहाँ माइनस दो हो रहा है, और यहाँ से यहाँ को माइनस चार हो रहा है, और यहाँ से यहाँ जाने के लिए माइनस छः हो रहा है। तो इसका मतलब यहाँ से यहाँ को कितना माइनस होगा, आप देखोगे ये सब हमने इवन नंबर लिए हैं। तो इवन नंबर लेंगे तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा माइनस, अगर हम आठ करेंगे तो आठ आएगा, तो आठ, आठ अगर माइनस होगा तो यहाँ पर आएगा हमारा आंसर, यहाँ आ जाएगा एटीन। तो यहाँ हमारा आंसर एटीन आ जाएगा। तो अब हम बात करते हैं दूसरे टाइप की। दूसरा टाइप कौन सा है, दूसरा होगा आपका ज्योमेट्रिक। ज्योमेट्रिक में क्या होता है कि अगर आपने किसी संख्या को गुणा किया है, अब देखेंगे आप यहाँ पर जैसे ये संख्या है हमारे पास दी गई, ये श्रृंखला है कोई, इसमें देखेंगे पहले चार है, फिर बारह आया है, फिर छत्तीस, फिर एक सौ आठ, फिर तीन सौ चौबीस, फिर नौ सौ बहत्तर। जो श्रृंखला है वो एकदम से बढ़ रही है। अब आप एग्जाम में क्या करोगे, अगर आपके पास श्रृंखला इस तरह से दी गई है तो इसका आपने सिंपल सा मतलब निकालना है, या तो स्क्वायर रूट है, या तो अर्थमेट्रिक प्लस ज्योमेट्रिक है, या तो इसमें सिर्फ गुणा हुआ है। ये तीन आपने पॉसिबिलिटी मानकर चलनी है, या तो स्क्वायर रूट या क्यूब रूट होगा, स्क्वायर या क्यूब होगा, या फिर हमारा अर्थमेटिक प्लस ज्योमेट्रिक हुआ होगा, या फिर गुणा हुआ होगा। तो इसमें हम देखेंगे जाहिर सी बात है यहाँ जमा तो होगा नहीं, यहाँ पर गुणा हुआ है। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले आपने कोशिश करनी है चार को आपने बारह में बदलना है। जब मैं गुणा तीन करूँगा तो ये बारह बन रहा है, और जब हम बारह से छत्तीस को जाएंगे तो अगर मैं बारह को फिर से तीन से गुणा करूँ तो ये छत्तीस बन रहा है, और छत्तीस को अगर मैं तीन से गुणा करूँ तो ये एक सौ आठ आ रहा है। इसका मतलब पूरी श्रृंखला में तीन का गुणा हुआ है। तो यहाँ पर जो संख्या आएगी वो कितनी आएगी, वो आएगी अगर हम नौ सौ बहत्तर में तीन का गुणा करें तो ये कितना होगा, तीन दूने छः, सत्ती इक्कीस, दो हसल तीन सताईस, तो उन्नीस सौ सोलह। तो यहाँ पर आएगा हमारा, माफ़ कीजिए, उनतीस सौ सोलह, उनतीस सौ सोलह हमारा यहाँ पर आंसर आ जाएगा। ये थी हमारी अर्थमेटिक। अब बात करते हैं अगर आपके पास इस तरह की सिचुएशन दी जाती है, कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन पूछा जाता है अर्थमेटिक, अर्थमेटिक प्लस ज्योमेट्रिक का। अब इसमें स्टूडेंट या तो डिफरेंस निकालेंगे, या तो जमा करेंगे, या तो गुणा करेंगे, या भाग करेंगे। उन्हें इसका अंदाज़ा नहीं होता कि ये अर्थमेटिक प्लस ज्योमेट्रिक भी हो सकती है। इसका मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा हो रहा होगा कि पहले जमा हुआ होगा, फिर या तो गुणा हुआ होगा, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि पहले गुणा हुआ हो फिर जमा हुआ हो। तो यहाँ हम देखेंगे सबसे पहले हमने एक को आठ में परिवर्तित करना है। एक को हम आठ कैसे बना सकते हैं, एक तरीका हमारे पास है, या तो उसमें देखिए यहाँ गुणा हुआ होगा, आठ का गुणा किया होगा तो आठ बन रहा है, लेकिन क्या आठ से बाईस इस तरह से बनेगा? जी नहीं। अगर हम आठ को आठ से गुणा करेंगे तो ये कितना आएगा, सिक्सटी फोर आएगा, तो ये हमारे पास नहीं बैठ रहा। तो यहाँ हम देखेंगे यहाँ पर क्या हुआ है कि यहाँ हुआ है पहले प्लस तीन, फिर किया गुणा दो, क्योंकि हमने पहले एक से आठ को बदलना है, एक से हमने आठ बनाना है, तो इसके लिए हम पहले इसे चार बनाएंगे फिर इसे दो से गुणा करेंगे तो ये आठ बन रहा है। तो ये कंडीशन फुलफिल हो रही है। अब हमने आठ से बाईस बनाना है। अब आठ से हमने बाईस बनाना है, ये कैसे हो सकता है? देखिए यहाँ पर हो सकता है कि आठ में प्लस किया हो पहले तीन, जिससे आ जाएगा हमारे पास ग्यारह, फिर ग्यारह को दो से गुणा किया तो हमारे पास आ जाएगा बाईस। तो ये कंडीशन भी हमारे पास फुलफिल हो रही है। इसका मतलब पहले यहाँ पर यहाँ पर प्लस तीन फिर गुणा दो, इसी तरह से ये पूरी चली है। अब देखिए बाईस से पचास कैसे होगा, बाईस में पहले प्लस तीन किया पच्चीस बन गया, और पच्चीस को फिर दो से गुणा किया तो हमारे पास पचास आ चुका। तो अब हम यहाँ पर भी ऐसा ही करेंगे कि हम दो सौ अठारह में पहले हम तीन को प्लस करेंगे, जिससे हमारे पास दो सौ इक्कीस आ जाएगा, और दो सौ इक्कीस को हम गुणा करेंगे दो से, तब हमारे पास आंसर आ जाएगा चार सौ बयालीस। आपने क्वेश्चन यहाँ तक देखना है, अगर यहाँ तक कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, सीरीज़ बैठ रही है, तो आपने उसी फॉर्मूले को लगाना है या उसी तरीके से आपने सीरीज़ करनी है। तो ये हो चुका हमारी अर्थमेटिक प्लस ज्योमेट्रिक। अब एक जो क्वेश्चन है ये आप करके लाओगे, इसमें क्या होता है कि एक वैल्यू का डिफरेंस होता है। इस क्वेश्चन को आप मुझे कमेंट में बताओगे कि यहाँ पर क्या आएगा। अब देखिए इस तरह के टाइप में क्या होता है कि एक सटीक एक सटीक संख्या होती है जिसका यहाँ पर डिफरेंस लिया होता है। जैसे यहाँ से यहाँ तक आप देखोगे तीन का डिफरेंस है, यहाँ से यहाँ भी आप देखोगे तीन का डिफरेंस है, यहाँ भी तीन का डिफरेंस है, तो इसी तरह आगे भी तीन का डिफरेंस ही होगा। तो यहाँ पर आ जाएगा आपके आगे चौबीस आपका आंसर आ जाएगा।
तो अब नेक्स्ट टाइप की बात करते हैं। कई बार क्वेश्चन क्या होता है कि स्क्वायर रूट पे दिया होता है। जैसे आप देखोगे दो का स्क्वायर है, ये चार का स्क्वायर है, ये छः का स्क्वायर है, ये आठ का स्क्वायर है और ये दस का स्क्वायर है। मतलब एक छोड़कर यहाँ पर लिखा गया है, जैसे पहले दो लिखा फिर एक छोड़कर चार लिखा गया, मतलब यहाँ पर इवन संख्याएं लिखी गई है। इवन मतलब जो दो से भाग होती है। तो इसका मतलब यहाँ पर बारह का स्क्वायर आएगा जो कि होता है एक सौ चौतालीस।
तो अब क्यूब से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर आप देखोगे सबसे पहले आपके पास श्रृंखला दी गई है एक आठ, फिर यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, फिर चौंसठ, फिर इसी तरह से आगे श्रृंखला बढ़ रही है। सीरीज इस तरह से बढ़ रही है। आप देखोगे यहाँ पर अचानक एकदम से तीन सौ तैंतालीस, एक से तीन सौ तैंतालीस पर पहुँच गया है। इसका मतलब यहाँ पर या तो गुणा हुआ है या अर्थमेट्रिक प्लस ज्योमेट्रिक है या फिर क्यूब या स्क्वायर है। तो आप देखोगे आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने सबसे पहले एक से बीस तक के क्यूब और एक से बीस तक के स्क्वायर आपने पढ़ लेने हैं। ये काफ़ी मदद करेंगे आपके। अगर आपको एक से बीस तक के स्क्वायर आते हैं तो आप देखोगे अगर हम एक को तीन बार गुणा करेंगे तो एक ही आएगा, तो उसका मतलब एक का क्यूब है। ये ये कितने का है, ये आपका दो का क्यूब है, चौंसठ आपका चार का क्यूब है, ये आपका पाँच का क्यूब है और ये आपका छः का क्यूब है, ये आपका सात का क्यूब है। अगर आपको क्यूब आते होंगे तो आप बिल्कुल देखते ही समझ जाओगे क्यूब है। और यहाँ पर हमसे पूछा गया था कि तीन का क्यूब कितना आएगा, तो ये हमारे पास आएगा सत्ताईस आंसर। तो आपने क्यूब और स्क्वायर आपने पढ़ लेने हैं। मैंने पहले इसकी वीडियो करवा ली है और मैंने क्यूब और स्क्वायर का चार्ट भी मैंने आपको पहले प्रोवाइड करवाया है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वीडियो का, आप वहाँ से उन्हें ज़रूर चेक कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस तरह की सीरीज़ क्या होती है कि इसमें एक इस तरह की श्रृंखला में दो सीरीज़ दी जाती है एक साथ। इससे क्या होता है कि विद्यार्थी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। अक्सर एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। देखिए, या तो इसका इसको करने करने का जो तरीका है, या तो आप इस तरह से भी कर सकते हो कि यहाँ से यहाँ जाएँ तो आप देखोगे यहाँ पर डिफरेंस कितना है, यहाँ पर प्लस ग्यारह हुआ है। फिर यहाँ से यहाँ जाओगे तो आप देखोगे यहाँ पर माइनस कितना हुआ है, यहाँ पर माइनस बारह हुआ है। फिर यहाँ से यहाँ जाओगे तो माइनस कितना हुआ है, यहाँ पर माइनस आपका, यहाँ पर आपका प्लस हुआ है तेरह। तो इस तरह से ये बढ़ रहा है। लेकिन इसको करने का एक और तरीका है। अब आप देखोगे यहाँ पर दो श्रृंखलाएं दी गई है, एक तो ये वाली श्रृंखला है, एक श्रृंखला आपकी ये वाली है और एक श्रृंखला आपकी ये वाली है। इस तरह से आपका क्वेश्चन काफ़ी आसान हो जाएगा, आपको ज़्यादा जमा भाग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा क्यों? अब देखेंगे आप यहाँ से अगर आप यहाँ तक जाओगे, अब आप यहाँ से यहाँ जाओगे क्या हुआ है, माइनस एक हुआ है, यहाँ पर भी माइनस एक हुआ है, यहाँ भी माइनस एक हुआ है और यहाँ पर भी जो आएगी संख्या उसमें माइनस एक ही होगा, तो मतलब यहाँ पर फिफ्टी सेवन आंसर आएगा। तो ये तरीका है इसको करने का, ये काफ़ी आसान है। अब एक सीरीज बचती है, एक टाइप बचता है डिवाइड का। जैसे कोई संख्या आपके पास दी जाएगी एक सौ अट्ठाईस, फिर आपके पास दिया गया यहाँ पर चौंसठ, फिर बत्तीस। अब यहाँ पर आपसे पूछा गया कि यहाँ क्या आएगा। अब आप इस तरह में ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे अगर आपको इस टाइप का पता नहीं है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर ये कितना है, दो का डिवाइड करके यहाँ पर सिक्सटी फोर आया। सिक्सटी फोर को अगर हम दो से डिवाइड करेंगे तो थर्टी टू आया, थर्टी टू को दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, तो ये आएगा हमारा सोलह। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो ये आज बेसिक क्लास थी, तो आज मैंने आपको इसके टाइप बताए, कितने टाइप होते हैं मैंने आपको बताया। सबसे पहला टाइप है इसमें अर्थमेट्रिक, फिर ज्योमेट्रिक, फिर अर्थमेट्रिक प्लस ज्योमेट्रिक, फिर आपका स्क्वायर, फिर क्यूब।
इस तरह के मैंने आपको टाइप बताए। कल मैं काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस लेके आऊँगा इसके। सबसे पहले हम करेंगे अर्थमेट्रिक और ज्योमेट्रिक और अर्थमेट्रिक प्लस ज्योमेट्रिक। पहले हम इन तीन को करेंगे, फिर धीरे धीरे हम स्क्वायर और क्यूब को करेंगे। तब तक आपने क्या करना है, आपने क्यूब एक से बीस तक, स्क्वायर एक से बीस तक आपने ध्यान से पढ़ लेने हैं। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और जो नए व्यूअर्स हैं वे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।